Welcome to Mumbai भाई।
अरे thank you, thank you भाई फॉर हैविंग मी।
आजकल किन चीज़ों के बारे में सोच रहे हो?
तो भाई आजकल मैं सोच रहा हूँ ना कि ये जो रोज़ रोज़ नए नए पॉडकास्ट चैनल लोग ओपन कर रहे हैं, इसको बंद करने के लिए क्या किया जाए। मैं ये सब चैनल बंद कराना चाहता हूँ सच में।
खुद की मौत के बारे में सोचते हो आप?
अरे नहीं नहीं नहीं, मौत के बारे में क्या सोचना, वो तो जब आना होगा तब आएगी। पर मौत के अलावा मुझे एक चीज़ का हमेशा डर रहता है
किस चीज़ का?
भाई। मुझे हमेशा ये डर रहता है कि आजकल लोग क्या कर रहे हैं ना, दो कुर्सी लगाते हैं, माइक लगा देंगे और घंटों बैठ के बातें करते रहते हैं और उसको बोल देते हैं podcast चल रहा है। और सबसे बड़ी बात तो कि उसमें मिलियन मिलियन व्यू आ रहे हैं। अब मेरा सोचना ये है कि कितने खाली लोग हैं जो घंटों बैठ के सिर्फ podcast सुनी जा रहे हैं। वैसे मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, आप अपने ऊपर मत लेना, ओके ना।
शायद। ओके, कुछ बताइए मुझे,
क्या बताऊँ भाई, आप पूछिए जो आपको पूछना हो।
इतने सारे व्यूज कैसे मिलते हैं?
भाई अब व्यूज़ का क्या है बताऊँ, लोगों का प्यार है। जैसे मैंने अभी 75 hard challenge किया, वो भी दूसरी बार। पहली बार किया था तो 5 दिन का था और दूसरी बार किया तो वो 11 दिन का था। आप देखना मेरे में वीडियो डले हैं मेरे चैनल में। मैंने इतनी मेहनत की है ना उसमें, रोज़ सुबह जल्दी उठा, मम्मी से ड्राई फ्रूट मांग मांग के, उनसे छुप छुप के चुरा चुरा के खाए, क्योंकि वो मम्मी देती नहीं, महंगे आते हैं। हाँ बस यही सब मेहनत के कारण 300-400 व्यूज़ आ जाते हैं भाई। हाँ भाई व्यूज़ तो आपको भी थोड़े बहुत आ ही जाते हैं, वो कैसे आते हैं आप बताओ।
तो आपके पर्सपेक्टिव से तो हमें आज व्यूज मिलेंगे। <laughs>
अच्छा अच्छा, अरे नहीं नहीं,
आपको एक छोटे भाई की तरह पूछ रहा हूँ कि किसी ने आपका दिल कभी तोड़ा है?
ये क्या पूछ लिया ranveer bhai।
इतनी बड़ी फैन फॉलोइंग क्यों है आपके अकॉर्डिंग? लोग किन चीज़ों पर कनेक्ट करते हैं?
बेरोज़गारी।
<laughs> करेक्ट मी, ठीक है? ये मैं आपको एक पर्सपेक्टिव दूंगा, अगर आपको ये लगता है कि ये गलत पर्सपेक्टिव है। मैं एक कॉलेज फ्रेंड से मिला बहुत टाइम बाद, और उन्होंने एक बात की और मेरे को लगा हाँ यार सही बोल रहे हैं। उन्होंने कहा कि जितने भी लोग हमारी एज के, मेरी एज के, 28, 29, 30, वो कुछ ना कुछ फकअप हुआ है उनकी लाइफ में, कुछ ना कुछ फकअप हुआ है, या तो फैमिली के साथ, या तो एक रिलेशनशिप के साथ, या जस्ट अभी शादी करी और डिवोर्स होने वाला है, करियर में कुछ फकअप हो रहा है, पर कुछ बड़ा फकअप हो रहा है। ये आपने नोटिस किया था आपके लेट 20s में या अर्ली 30s में कुछ ना?
हाँ मुझे नोटिस तो हो गया था अर्ली 10 में ही, फिर जब धीरे धीरे थोड़ा दिमाग आया तो समझ आया कि पैदा होना ही सबसे बड़ा फक्ड अप था मेरे लिए तो। हाँ
करेक्ट? क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए जो भी आपने सीखा है? I know कि आप शायद सिर्फ 32 या 33 ईयर्स के हो, बट फिर भी, क्योंकि I wish कि जब मैं 22 ईयर्स का था किसी ने मुझे बहुत सारी चीज़ें बोली होती जो मैं अब कंटेंट के थ्रू ट्राई कर रहा हूँ कि 20s के लोग जाने। उसी तरह 30s के लोगों एक्चुअली मुझे क्या जानना चाहिए अबाउट।
अब आप 30 के होने वाले हैं तो मैं सिर्फ इतना बताऊंगा कि 30 के age के पहले ही शादी कर लेना चाहिए, क्योंकि फिर लड़कियां नहीं मिलेंगी भाई। मैं अपने अनुभव से आपको बता रहा हूँ, मेरी उम्र है 32, अब क्या बोलूँ, आप समझिए, इसलिए शादी कर लो।
मैं बस आपकी जर्नी को ऑब्जर्व करूंगा। Even if I never meet you again, I definitely want a podcast with you again. But
अरे भाई बिल्कुल करेंगे आपके साथ podcast, बिल्कुल बिल्कुल, अपन ज़रूर से मिलेंगे, बिल्कुल। पैसे।
था आज का एपिसोड दोस्तों। फिर से आउटरो में मैं कुछ नहीं कहूँगा, बस ये कहूँगा कि इस कॉन्वर्सेशन के बाद I feel कि मुझे एक लाइफ लॉन्ग भैया मिल गए। और हमें ये बताइए कि इस इंसान के साथ हमें और किन चीज़ों पर बातचीत करनी चाहिए। I feel कि ये हर किसी को हंसाता है, पर इनमें वो काबिलियत है जिसकी वजह से बहुत सारे यंग लोग, स्पेशली यंग मर्द, बहुत कुछ सीख सकते हैं emotional health, mental health, spiritual health के बारे में। This was